probability पर based next problem इस प्रकार है कि हमें इसमें दिया गया है कि 52 cards के एक pack से one card select किया जाता है तब हमें इसमें दिये गए events की probabilities find करनी है तो चलिए अब हम इसे solve करते हैं माना यह हमारे पास 52 cards का एक pack है अब हमें इसमें से एक card select करना है पार्ट A में हमसे पूछा गया है कि इस random experiment के sample space में कितने points अर्थाथ sample points कितने होंगे जब हम 52 cards के एक pack में से एक card select करते हैं तब total 52 possible outcomes होंगे जिसका अर्थ है कि sample space में 52 elements होंगे तो हम कह सकते हैं कि इस random experiment के sample space में 52 sample points होंगे पार्ट B में हमें probability find करनी है यदि selected card ace of spades है सो माना यह event E है हम जानते हैं कि 52 cards में से केवल एक card ace of spades होता है सो n of e is equal to 1 होगा अब हमें इस event की probability find करनी है हम जानते हैं कि sample space में 52 elements है सो event E की probability 1 by 52 के equal होगी अब यदि हम part C की बात करें तो इसके first part में हमें selected card के ace होने की probability find करनी है सो माना यह event F है हम जानते हैं कि 52 cards में से केवल 4 cards ही ace के होते हैं सो n of f is equal to 4 हो जाएगा अब हमें इस event की probability find करनी है जो की हमें 1 by 13 के equal मिलेगी C के second part में हमें selected card के black color के होने की probability find करनी है सो माना यह event G है हम जानते हैं कि 52 cards में से 26 card black color के और 26 card red color के होते हैं सो इस event में number of elements हमें 26 मिलेंगे अब हमें इस event की probability find करनी है जो की हमें 1 by 2 के equal मिलेगी जो की हमें इस पाग ऑ की झाले बही 세상 आपरो पागै में यह फी घवादट आपल हमें इस of मेंटे आपका जो weग झाब कारनी है